नाजरीन, मैं हूँ आपका होस्वाले कुस्वान और आप देखेंगे टेक्सला फार्म और गारंज नाजरीन, आज आपको बताऊंगा के मिठ्षे की पूनिंग कैसे की जाती है Hello viewers, I am Marie Kuswan, Today I will tell you how to prune a lime tree सबसे पहले जो है एक ब्रांच है जो के बिलकुल नीचे से जो हूँ और मैं चारों के इसको जो हूँ रिमूव किया जाए I want to remove this branch because it will create lots of problem in the later stages of the plant growth इससे जो है अगर जब हम इसको remove कर देंगे तो हम easily जो है अपने plant को fertilize कर सकते हैं easily जो हम इसकी गोडी जो है वो कर सकेंगे दूसरा जो है ये शाखे जो है वो later stages में आपस में तक्राएंगी नीच So in the later stages, these branches will not criss-cross with each other so we are going to remove it आप नादरीन देखिएगा कि मैं इसको जो है वो remove कर दूँगा लेकिन अससे पहले आपने कुछ चीजों का ध्यान रखना है ये कुछ tools है कि मेरे पास आरी है जो कि बड़ी branches को काटे के लिए इस्तमाल होगी लेकिन इसको जो है वो आपने सबसे पहले जो है वो ये यहां से जो है हो इसको मैं शूरू कर रह हूं यहां से जो है वो इसको मैं शूरू कर रहा हूं यहां से जो है वो इसको मैं शुरू कर रहा हूँ यह देखिए नाजरी प्लीन कट इस तरह का हवा आपने ख्लीन कट रखना है यह अब जो है वो काफी ओपन हो गया है हावा और रोशनी के लिए आपने जो है वो आपने ख्लीन कट रखना है यह आप देख सकते हैं अब जो है वो यह उपर की तरह बहुत ज्यादा शाख जा रही है तो मैं इसको जो है वो इसको यहां से जो है वो काट दूगा आपने जो है यहां से जो है यहां से जो है हूँ रिमोग कर रहा हूँ इसी तरह यह बरांच जो है वो इसको रिमोग कर दूगा कुछ बरांचे हैं जो के क्रिस्ट रॉस अंदर की तरफ कर रही हैं आप दूगा क्रम कर दो, लिए यहां से व्याँ तरह प्रांच को मैं यंखा यहां से रोग का जो है बरांच को मैं यहांसे इसके लिए जो है वो मैं दूसरा जो है वो टूल यूज़ कर रहा हूं इसके लिए, आप देख्षुते है हा वह देख्षे हैं, व यू कने सीतन, की आप देख्षुते हैं, व देख्षे हैं की इससे options की आप unter इस ब्रेंक बज़ा दूराए इन दूरा इस दूरा है मैं अब अब यह प्रोंच भाएं इस दूराओने माद दूरा है प्रोंच भाएं फ्रॉड्वा पस्ट अद्यरा from here आप नाज़ीं देख सकते हैं यह काफी जो है वो मैंने इसको चितरा से जो है वो प्रूंग कर दिया है लिए प्रूंट दिया आयने वले साल की भूल है और उत मुझस इसके बाल new रउल और भया मंत horizon लिए कोशी फिर करता हूं इसों अप्रूंग आप देख सकते हैं नाजरीन के मैंने इसकी जो है वो प्रूमिंग कर दी है तो मैं समयता हूँ कि इस साल के लिए बहुत है एक जो जायद हमने शाक काटी है वो काफी बड़ा एक पोर्शन था एकिन उसको काटना बहुत जरूरी था ताके आप एजी जो है अपने पौदे को जो है वो खाद दे सके, पानी दे सके और दूस्री जो चीजे अपड़ा लाइट जो है वो एजी पाथ हो सके पोर्दे KEYां अंदर और एयर भी इसके अंदर पैनिट्रेट कर सके ताकि इसको कोई फंगस से रिलेटिड कोई डिजीज ना लगे और फ्रूटिंग जो है वो अच्छी हो सके तो अमीद करता हूँ नाजरीन आज की मेरे ये वीडियो आपको पसंद आएगी अगर आपको मेरे ये वीडियो पसंद आए तो अपने कॉमेंट्स के जरी मुझे अगा जरूर कीजेगा आपके कोई भी सवाल हो तो उसके बारे में मुझे जरूर बताएं आए इन्शाला बहुत जाल एक नई वीडियो के साथ आपके सामने आजरे थिद्मत हूँगा तब तब के लिए अल्ला आफ़ेज़